आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So hello student, जो आज हमारे पास क्वेश्चन है वो ये है, observe the given figure below and answer the question that follows. तो हमें यहाँ पे एक फिगर दिया गया है, ठीक है, और हमें जो नीचे क्वेश्चन दिए गए हैं उनका हमें आंसर देना है फिगर देख के। तो देखो फिगर जब हम लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं तो हम लोग सबसे पहले ये देख सकते हैं कि इसमें एक चीज प्रेजेंट है जिसका नाम है सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जिसे हम लोग शॉर्ट में कहते हैं एसपीएम, ठीक है। ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है इस पूरे प्रोसेस का, क्योंकि ये क्या करता है, जो हमारा सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है उससे जो हमारे पार्टिकल्स होते हैं कोलाइडल पार्टिकल्स, ठीक है, कोलॉइडल पार्टिकल्स, ठीक है, ये हमारे पास नहीं कर पाते हैं क्योंकि ये बड़े होते हैं, है ना, वो in the size are very big, so they can not pass through the membrane. So, uh, semi-permeable membrane is used, uh, in this process to stop the colloidal particle from passing. Colloidal particle cannot pass, ठीक है, कोलाइडल पार्टिकल पास नहीं कर पाते हैं, और बाकी जो हमारे पार्टिकल होते हैं, ठीक है, जो उससे स्मॉल होंगे, ट्रू सोल्यूशन वाले पार्टिकल, वो सब पास कर जाएँगे, ठीक है। अब हम लोग आगे देखते हैं, यहाँ पे देखो एनोड लगाया गया, एक कैथोड लगाया दी गया, यहाँ पे हम लोग वाटर डाल रहे हैं और सोल पार्टिकल मतलब वही कोलाइडल पार्टिकल प्रेजेंट है, ठीक है, वो नहीं निकल पाया, लेकिन क्रिस्टलॉइड, क्रिस्टलॉइड मतलब जो छोटे होते हैं कोलाइडल से, वो निकल जा रहे हैं। अब हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है which process is represented, represented in the figure. तो देखो इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोडायलिसिस, ठीक है। इलेक्ट्रो मतलब क्योंकि इलेक्ट्रोड का यूज किया गया एनोड और कैथोड का, और डायलिसिस क्योंकि यहाँ पे हम लोग सेपरेट कर रहे हैं किसको, सोल पार्टिकल और क्रिस्टलॉइड पार्टिकल्स को, ठीक है। What is the application of this process. तो देखो इसका एप्लीकेशन हम लोग का मतलब अगर हम लोग डायलिसिस का देखें तो डायलिसिस का तो ह्यूमन में होता है, किडनी में यूज होता है, क्योंकि किडनी जिनकी खराब हो जाती है उनको डायलिसिस करानी पड़ती है। बट अगर हम लोग, अ, ब्रॉडर एक्सपेक्ट में देखें कि इलेक्ट्रोडायलिसिस का काम क्या है, तो used in, used in water desalination, मतलब वाटर को क्या सॉल्ट से दूर करना, अलग करना, ठीक है, इसमें इसका मेनली यूज किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो वाटर के पार्टिकल्स होंगे और जो मतलब हम लोग का सॉल्ट होगा वो दोनों एक दूसरे से अलग हो चुके हैं, ठीक है, क्योंकि सॉल्ट बीच में रह जाएगा, क्योंकि सोल पार्टिकल क्या है, सॉल्ट यहाँ पे क्या हो जाएगा, सोल पार्टिकल हो जाएगा, है ना, तो वो मेम्ब्रेन से पास नहीं हो पाएगा, वो मेम्ब्रेन में रह जाएगा और हम लोग पानी को साफ कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद लास्ट इसमें पूछ रहा है can the same process occur without applying electric field. तो देखो सिंपली डायलिसिस भी होता है, इलेक्ट्रोडायलिसिस अलग चीज़ है, डायलिसिस अलग चीज़ है, ठीक है। इलेक्ट्रोडायलिसिस में हम लोग इलेक्ट्रोड का यूज़ करते हैं, ठीक है, और डायलिसिस में सिंपल हम लोग पास कर सकते हैं जो हम लोग का पार्टिकल है उसको फिल्टर करने के लिए, है ना। तो हो सकता है, yes. Why is the electric field applied? तो देखो electric field क्या करता है, it it makes the process fast, ठीक है, प्रोसेस को क्या करता है, फास्ट कर देता है। जो हम लोग सिंपल डायलिसिस है वो बहुत स्लो होता है, ठीक है, इलेक्ट्रोडायलिसिस उसको फास्ट कर देता है। तो अगर हम लोग सी में लिखें तो सी में यस लिखेंगे, यस it can happen, जैसे नॉर्मल डायलिसिस होता है, and the process process becomes fast, ठीक है, जो प्रोसेस होता है वो फास्ट हो जाता है by applying electric field, okay. तो ये हमारा हो जाएगा इलेक्ट्रोडायलिसिस के बारे में। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।